हेलो स्वेंट्स माय नेम इस गिताजली इंदिरिया वेलकम टु स्टेप अप एकेडमी चले और आज देखने वाले हम चैप्टर नंबर बारा और वो है शितिच नाइन्थ हिंदी का क्या है इस चैप्टर में यह हम देखेंगे चैप्टर के अंदर है मेघ आए मेघ मतलब ब बादल आए अब बादल जब आते हैं तो मौसम कैसा होता है शायद ऐसा ही कुछ इस कविता में दिया हुआ है तो हम कविता पढ़ेंगे तब पता चलेगा कि मेघ आए तो कैसे आए बंठन कर आए समर कर आए या वारिस की बोचार लाए या आकर के बल संकेत ही देकर चले गए तो देखते हैं यह पार्ट में है क्या पहले तो इस पार्ट को जो लिखने वाले हैं जो कभी हैं वो है सरवेश्वर दयाल सकसेना जी की द्वारा लिखा हुआ जिनका जन्म उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में सन 1927 में हुआ और इनकी जो सिक्षा थी वो चलाने के लिए काफी संघर्स करना पड़ा बाद में दिनमान के संपादक हुए उप संपादक हुए चर्चित बालपत्री का पराग के संपादक बने और 1983 में इनका आकस्मिक निधन हो गया अचानक ही इनकी मृत्यू हो गई तो यह इनका परिचय था आगे इनके परिचय मे नहीं है कि काट की घंटियां बास का पुल एकसूनी नाप गर्म हवाई कुआनो नदी जंगल का दर्द खूटियों पर टंगे लोग और उनके प्रमुक कविता संग्रे हैं यह नई कविता के प्रमुक कभी सरवेश्वर दयाल सकसेना ने उपन्यास भी लिखे हैं तो थंब के लिए सर्वेश्वर दयाल सी चर्चित रहे हैं उन्हें साहित अकादमी पुरुसकार से भी सम्मानित किया गया है सर्वेश्वर के काब में ग्रामीड तक की जलक देखने को मिलती है और साथी मद्यंबर्गी जीवन का बोध भी होता है यह बोध उनके कथ में ही नहीं उनकी भासा में भी साफ और स्पष्ट दिखाई देता है सर्वेस्वर की भासा सहज और बड़ी ही लोग की महक लिए हुए होती है अब कविता का सार पढ़ लेते अगर सार पता चल जाए तो कविता पढ़ने में शायद मज़ा आ जाता है तो सार देख लेते हैं कि आखिर मेग आये ये क्यों बोला गया है मेगाय कविता में कभी सर्विस्वर दयाल सक्सेना जी ने प्रक्रति का अद्भुधी बढ़नन किया है मानवी करण की माध्यम से कवी ने कविता को चित्ता कर्शक बना दिया है चित्ता कर्शक का मतलब वो था मन को उसकी तरफ आकर्शित हो रहा है मन कवी ने बादलों को महमान के रूप में बताया है ठीक है वही है बड़े आए बंठर के सबर के मेहमान के रूप में बताया, पूरे साल भर के इंतजार है, यह जा लिखा हुआ, इंतजार के बाद जब बादल आए, तो गाओं के लोग बादलों का स्वागत उसी प्रकार करते हैं, जैसे गाओं में कोई मेहमान आ जाता है, या गाओं का कोई दामाद आ जाता है, तो कहीं आज भी यह परंपराय की गाउं में यदि एक घर का दामाद आता है तो पूरा गाउं से अपना दामाद समझता है और बैसे ही स्वागत होता वो किसी भी गली से निकल जा और पता लगे कि यह उनके घर के दामाद हैं तो वो दामाद जी कह करीब उनके अपने घर में भ पड़ोसी बेक्ती बुलाएगा बिठाएगा पानी चाए पूछेगा खाने की भी पूछेगा और बड़े अच्छे सुनका स्वागत करेगा तो यह परंपरा गाउं में बहुत अच्छी है कि एक घर की बेटी की हजबन के उना आये हो वो पूरे जो गाउं के दामाद कहलात तो स्वागत करते किसी ने स्वागत किया तो किसी ने उलाहना भी दी मतलब किसी ने बुराई भी की कोई कमेंट भी पास किया बादलों की स्वागत में सारी प्रकृति ओपस्थित हो जाती कैसे बादल महमान है अथा दामाद की तरह बड़े बंधन के सवर किया है क्योंकि जो हबा है मेग को देखने के लिए हर आदमी उतावला हो रहा रहे बादल आगए बादल आगए तेज गर्मी से हम बचेंगे इसलिए सब ने अपने अपने घरों के दरवाजे खिड़कियां खोल दी हैं और बादलों को देख रहे हैं आधी चली और धूल इधर उधर भागने लगी जब आधी चलती तो धूल भी उड़ती है धूल का भागना ऐसा लग रहा है मानो कोई गाओं की लड़की अपना घागरा उठाकर घर की तरव बड़ी जल्दवाजी में भागे जा रही है गाओं की नदीवी एक प्रेमीका की तरह अपने महमान मेगों को देखकर ठिटक गई है थोड़ी सी शरम आ गई है उसको उन्हें तिर्ची नजर से देखने लगी है गाओं की सुंद्रियों ने अपना घूंगत उठाकर बने ठने सजे सवरे महमानों के समान बादलों को द तो आपने देखा कि प्रक्योती का जितना भी है हवा है नदी है ठीक है अभी लताएं भी आएंगी बीच में फिर इसके बाद पीपल है यह सब कुछ क्या बता दिया गए मनुस्य के जैसा बढ़नन किया अर्था पूरा पार्ट मानमिक रानंकार से भरा हुआ है साल भर की गर्मी से सहकर मुर्जाई हुई लताएं ऐसे दर्वाजे के पीछे चिपक कर रह गई हैं जैसे कोई नाई का दर्वाजे के पीछे खड़े होकर अपने आने वाले को उलाहना दे रही हो कि पूरा साल बिता कर आब आए हो मतलब एक नाई का अपने नायक को जो आए हुए ह उनको बड़ी दूर से छुपकर देख रही है कि बड़े दिन बाद आये हैं अभी तक याद नहीं आई क्या मेरी मैं मरी हूं या जी हूं ऐसी मतलब बातें बता रहे हैं कि साइध इस तरीके से जैसे कोई लेडी कोई नाई का अपने पती के आने पर नायक के आने पर इस तर लग रहा है मानो बादलों की स्वागत के लिए परात में पानी बिछा लिया हो चारों और बादल गरजने लग गये हैं बिजली चमकने लगी है जड़़़पानी बरसने लगा है कोई कहने लगा है कि मुझे चमा कर देना कर दो बरसा होगी कि नहीं मेरा भ्रम तूट गया अब मुझे विश्वास हो गया है कि बर्षा अवश्य ही होगी मेघ रूपी मेहमान को लता रूपी अपनी प्रिया से मिलते देखका सारी प्रक्रती खुश हो गई सभी खुश हुए बरसा रूपी खुशी के आशु बहने लगे हैं ठीक पत्रिक आप देखिए इनका प्र साहे तकादमी मिला ठीक है अब यहां से हमारी कविता प्रारंभ होती है कि मेघ आए बड़े बंठन के सवर के आगे आगे नाचती गाती बयार चली बयार का मतलब होता है हवा बयार का अर्थ होता है हवा यह एक शेत्री भासा का शब्द है बयार चलना तो बादल जो है व खुलने लगी हैं गली गली में सारे लोग दरवाजी खिड़की खोल कर मौशम का मौसम का हाल देख रहे हैं और बादलों का स्वागत भी कर रहे हैं पाहुन जो आए हो गाउं में पाहुन मतलब महमान जैसे कोई महमान शहर से गाउं आया हो मेघ आए बड़े बंठन के उचकाए मतलब पेड जुकते भी हैं और एकदम उचलते भी हैं तो ऐसा लग रहा है कि कुद खुद कर वो देख रहे हैं महमान को आधी चली दूल भागी घंगरा उठा आधी चलती है तो ऐसा लगता है कि अपने घंगरे को अपने लहंगे को उठा कर कोई बाली का भाग बाकी चित्वन उठा नदी ठिटकी घूंगट सर के मतलब नदी बी बादलों मेग के आने पर नदी थोड़ी शर्मा गई है मेग आए बड़े बंठन के सवर कर चले आए बूडे पीपल ने आगे बढ़कर जोहार की जैसे की दामात के आने पर महमान के आने पर घर का कोई ब पुराना बगाओं का पीपल का ब्रक्ष भी बादलों के आने पर बादलों के आने से उनको उनकी तरफ जुक कर उनका भी बादन कर रहा है बरस बाद सुधिलीनी बोली अकुलाई लता ओट हो किवार की किवार मतलब होता है दर्वाजा किवार मतलब होता है दर्वाजा ओट मतलब होता है उसके पीछे आड में दर्वाजे के पीछे से लता ऐसे देख रही है मुर्जाई हुई जैसे कोई नाई का अपने नायक से कह रही है कि अब तुम्हें मेरी याद आई अभी तक मिलने ना है मुझसे हर साया ताल लाया पानी परात भर के ताल आप ऐसा मुस्कु के स्वागत के लिए और मे घाय बड़े बंठन के समर के शितिज अटारी गहराई दामनी दमिर्की शितिज अटारी मतलब जहां पर शितिज दिखाई रेता है दूर का कोना तो इसको बताए गया है कि उची अटारी मतलब ऊपर की तरफ दामनी बिजली चमक रही है चमा कर जो गांट खुल गई अब भरम की हो कर अब लग रहा है जो भी तक हमें दिये डर था कि भरम था कि पानी गिरे अगर नहीं गिर अगर लेकिन अब बिजली के चमकने से पता लग गया है कि पानी तो अवश्य ही गिरेगा में घाय बड़े बंठन के सवर के अब देखे प्र प्रक्रती में क्या होता है हवा चलने लगती है धूल ओड़ने लगती है जो पेड़ पौधे वो जुकने लगते हैं नदी में भी हल्चल पैदा हो जाती है यह देखिए क्या चलने लगती है हवा चलने लगती है फिर सबी लोग अपने घर की दरवाजे खोल लेते हैं और जो वीपल के ब्रक्षी आप पुराने पेड़ हैं वो भी क्या होते हैं उचलते कूते हैं मतलब हवासे उपर की तरफ जाते हैं जुक कर नीचे आते हैं आंधी का आना धूल का उड़ाना होता है नदी रूपी स्री की बात की गई है तो यहां आप उसके प्रतीमानों को भी लेख सकते हैं सीधा उसका नाम भी लेख सकते हैं क्या क्या हुआ अगला प्रश्न आए अब देखिए इसके आगे इस्वागत में तालाब आ गए हैं तालाब ने बिजली चमकने लगी है किसके प्रतीक है धूल यहां पर किसका प्रतीक बता है बालीका का देखिए धूल इस्त्री का पेड़ बुजुर्गों का नदी एक बाली का जो ठिटा कर इस्त्री लता नाईका का और ताल परांत का सेबक का वही ठीक है पेड़ नगरवासी है बुजुर्ग कहा गया है जिसे लता ने बादल रूपी महमान को किस तरह देखा और क्यों दे जुग जुग कर देख रहे हिए चुकिainen अभ्लता गरमी के मौसम से क्या हो चुकी है मुर्जा चुकिए तो उसे भी बादलों का इंतिजार है तो उसे एक नाईका का रूप बताया गया है कि वह आने पर कैसे देख रही है जैसे कोई नायक कुनाई का छुकर ओड में देखती है कि आप अभी तक मेरी सुद भूल चुके थे आए नहीं मैं तो मुर्जाने लगी हूँ चमा करो गांट खुल गई या भरम की अब जहां पर लोगों के अंदर ये आशंकाएं थी कि हाँ ठीक है बादली तो आयें कौन सा बारिस होने वाली है लेकिन जब तेज बिजली चमकने लगी तो लोगों का भरम तूट गया कि अब बारिस जरूर होगी ठीक है बाकी चित्वन उठा नदी ठिटकी गूंगट सरके इसका अर्थ ये है कि बादलों के आने से जिस प्रकार की किसी महमान के आने पर एक बहू एक दुलहन गाओं की इस्त्री ठिटक कर शर्मा कर रह जाती है वैसे ही बादलों के आने पर नदी में भी हलकी हल चल हुई है वो भी बादलों की तरफ जैसे कोई इस्तरी देखती है ना महमान की तरफ ऐसे नदी भी देखकर शर्मा रही है मेघ रूपी महमान की आने से बातर रहने क्या परिवर्तन हुआ चार और हवाएं चलने लगी है बिजली चमकने लगी है और पेड़ है जो की जूम रहे हैं लताएं हैं जो की कैसी है उतपानी मोधल पुतल है लताएं भी महकने लगी है बारिस होने लगी है अंत मेघों के ल क्या होते हैं यह गरजन के साथ आते हैं और उसकी कल्पना दामाद से की गई है पाठ में जैसे दामाद बहुत दिनों के बाद ससुराल पहुंचते हैं बड़े बंठन के सवर के पहुंचते हैं ठीक बादल भी बहुत दिनों के बाद बड़ी आवाज करते हुए सजे सवरे स से प्रतीत हो रहे हैं कभीता में आये मानवी करन तथा रूपक अलंग करके बताइए मानवी करन तो बहुत सारे हैं बहुत सारे हैं रूपक अलंग मानवी करन देख लो में घाय बड़े बंठन के सवर के नाच्ती बयार चली पेड जुक जाकने लगे धूल भागी घागरा बाकी चित्वन उठा नदी ठिटकी बूड़े पीपल ने जोहार की बोली अकुलाई लता हरसाया तारे लाया पानी परात भर के ये तो हो गए सारे के सारे मानवी करन लंकार कुछ छूटा हो तो एड़ कर लेना आब इसके अलाबा रूपक अलंकार क्या है जब उसी के समा उसको मान लिया जाए उपमे में उपमान की पूरता कल्पना या पूरता मान लिया जाए शितेज अटारी गहराई शितेज को जो अटारी है वो बान लिया कि शितेज ऐसा है कि इसे उपर की बालकनी जैसा हो फिर दामनी दमकी बिजली चमकी ये भी सीधा मान लिया रूप कर लिए खड़े रहते हैं, वह टालाप के लिए बोला ढिया है, एक नाई, एक उगाओं की औरच जो इठ्टक कर रह जाती है, वो नदी के लिए बोला ढिया है, और क्या है? इस ती पड़दे करती हैं, पूरी उत्स्छुकतास के साथ, ये सारी बाते हैं कि पल का जुकना, बुजुर की बात कही गई है, सर्मा का ठिटक जाना नदी के लिए बोला गया है, साथ ही पैरों को धुलाने के लिए जो परात में पानी रखा गया है, ये भी प्राचीन परंपरा है, कवीटा में कवीने आकास में बादल और गाउं में महमान की आने का जो रोचक बढ़न कि लगते हैं, लोग हाथ में परात में पानी लिए खड़े होते हैं, ये सवाहर, देखिए कवीता में मेग और बादल की आगमन बताए, जब गाउं में मेग आते हैं, तो सारे लोग उनको देखुसियां मनाते हैं, अपनी खिड़की दरवाजे खोल देते हैं, प्रक्रती के सारे अंग जैसे स्वागत के लिए तयार हो जाते हैं, जैसे आधी का उठना, धूल का उड़ना, घंगरा उठा कर भागी, नदी का बाकी नजर से ठटक कर देखना, तालाप का परात के रूप में पानी लेकर आना, दलता का नाइका के रूप में छुप कर देखना, और प अब इस अंदरे लिखिए, पाहुन जो आए हो गाओं में शहर के, मेग आए बड़े बंठन के सवर के, जैसे कोई पाहुन, कोई महमान, कोई दामाद, शहर से बड़े बंठन के अपनी सस्वराल की तरफ आता है, बड़े दिनों के बाद बैसे ही बादल भी, बड़े अगला है रचना और अभी व्यक्ति, वर्सा के आने पर आसपास के बातरवान परिवर्थनों को बताई है, आप भी बताई ही, जब बारिस होती है, तो क्या होती नए पत्ते आ जाते, फूल आ जाते, हर्याली चाह जाती है, चारोतरव का बातरवन शीतल मैं, सांती मैं हो हवाएं, फोहार चलने लगती है, हवाएं, खंडी हवाएं हो जाती है, मौसम बदलने लगता है, नदी नाले ताला भर जाते है, है ना सडकों पर भी ट्रफिक जाम होने लगता है, बच्चों का कोला हल बढ़ जाता है, बाता बरण सुन्दर हो जाता है, कभी ने पीपल क कोई बड़ा बुजर क्यों कहा है बताईए क्योंकि पीपल का ब्रक्ष एक ऐसा ब्रक्ष जो की बहुत पुराना होता है बहुत बड़ा होता है उसकी जड़ें बहुत गहरी होती है और गाउं में पीपल जैसा ब्रक्ष जो की बड़ा लंबा चोड़ा और चाया प्रदान कर किःकर मेrek को पाहन के रूप में चित्रत किया है हमारे आथी थी महतु धामात का होता लेकिन परेंपराव परिवर्तनाया क्या लुए थ Iímल न پास नहीं रहते हैं लोगों का आना जाना तो आज क्ल परिवेस बदल रहा दिए ऑफ comment ती वो कम होती जा रही कई कारण जैसे संयुक्त परिवारों का तूटना अब ज्वाइन फैमिली नहीं रही निकलिर फैमिली हो जाती है लोग ज्यादा आते जाते नहीं है शहरी करण हो जाना पाश्चारत संस्क्रति की और बढ़ना लोगों का अपने गाउं शहर से ती हो जाना मतलब के साथ लोगों को पूछना ये सारी बाते होती हैं कि आज धीरे धीरे ये दामात के आने की और स्वागत की परंपराएं नस्ठ होती जा रही है कविता में आए मोहावरों को छटी है पताए कौन-कौन से मोहावरे आए हैं बंठन के मतलब बड़े तयार होके सज शवर के सुधी लेना खवर लेना मिलन कए अश्रू मिलने के लिए मिलने की खुशी गाट खुलना मतलब कलाई खुलना या फिर मन का मैल दूर होना जबार कुलना होता है मन का मेल मन की और अशंकर दूर होना बांध्टूटना ध्यरे समाप्त होना है कमी ताय में आंचलिक्स भी आया है कुछ आंचलिक सब्सक्राइब अंचल के सब्राली यह झेटरी वासा के सब्धाइब जैसे बैयार हवा बंधन कर मतलब सज सवर के बाकी पराथ यहां पर बाकी तो वो तिया बड़ी सरमाई हुई इसी इना पराथ हैं जो हैं जो आपका जो मेघ आये पाठ है वह एक बार में बहुत ही कम समय में मैंने आपको समझाते हुए समाप्त कर दिया है तो अगले पाठ की तरफ बढ़ते हैं और उसका भी हम वन शौट देखेंगे और एक बार में पूरा पाठ समाप्ती की और ले जाएंगे तो कि अ कर दो ओर एक हाउँ